तो हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग। आज हम Renault Climber top of the line, ये है हमारे सामने मॉडल जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस गाड़ी को हम पूरा का पूरा रिव्यू करेंगे, अपनी वीडियो में कवर करेंगे, सारी डिटेल्स दूंगा मैं इस गाड़ी के बारे में आपको आज। सबसे पहले मैं आपको गाड़ी की चाबी दिखाऊंगा। भाई चाबी देखिए, गाड़ी की चाबी आपको इस तरीके की मिल जाती है। दिखने में काफ़ी सिंपल सी है, मगर सेंट्रल लॉकिंग के साथ कंपनी इस चाबी को ऑफर करती है गाड़ी के साथ। अच्छा है, रेनॉल्ट की बैजिंग भी है चाबी के ऊपर, ठीक ठाक।
तो अब हम थोड़ी सी फ्रंट प्रोफाइल के बारे में बात करेंगे। फ्रंट से गाड़ी कैसी दिखने में। यहाँ पे तो आपको एलईडी डीआरएल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है और इसके ऊपर ही आपको इंडिकेटर का देखने के लिए मिल जाता है। ये कुछ इस तरीके का यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है। और अगर आप इसका हेडलैम्प्स का सेटअप देखेंगे, फुल्ली आपको जो हैरियर, टाटा हैरियर में स्टार्टिंग में देखने को मिला था, वही आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। हाई बीम लो बीम के लिए इसमें हेलोजन बल्ब और यहाँ पे वाइट कलर की क्लाइटिंग, ये जो आप देख रहे हैं अराउंडिंग इसके, ये बहुत ज़्यादा मस्त सी दी हुई है, जिससे बहुत अच्छी लग रही है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो भाई क्रोम की ग्रिल यहाँ पे कंटिन्यू रहेगी और ये रेनॉल्ट के लोगों के साथ इस तरीके का यहाँ पे पूरा सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। ये वाइट कलर की क्लाइटिंग ग्रिल यहाँ नीचे आपको देखने के लिए मिल जाती है। ये है बम्पर के बारे में पूरी बात। तो इस तरीके का पूरा हमारा फ्रंट प्रोफाइल का पूरा सेटअप रहने वाला है। फ्रंट से भाई देखने में अच्छी लगती है। और अब हम थोड़ी सी बात करेंगे साइड प्रोफाइल के बारे में। साइड से देखते हैं अब साइड से गाड़ी की प्रोफाइल हमारी कैसी रहेगी। ये जो ब्लैक कलर की क्लाइटिंग देख रहे हैं, एंड टू एंड कंटिन्यू नहीं है इस गाड़ी में, ये अच्छी खास बात लगी मुझे। और ये जो ब्लैक कलर के प्लास्टिक का इस तरीके का ये पार्ट दिया गया है, ये भी थोड़ा ठीक है। क्लाइंबर वेरिएंट है, फोर्टीन इंचज़ के इसमें आपको टायर्स मिल जाते हैं। और ये जो आप देख रहे होंगे अलॉय व्हील, अलॉय व्हील नहीं है ये, ये अलॉय व्हील नहीं है, ये अलॉय व्हील डिज़ाइन में एक किए हुए व्हील कैप ही हैं, यानी कि एक व्हील कैप है जिनको अलॉय व्हील का डिज़ाइन दिया हुआ है। देखने में काफ़ी अच्छे, यूनिक और गाड़ी के साथ इम्प्रेसिव भी बहुत ज़्यादा लग रहे हैं। तो ये तो है हमारे इस तरीके की पूरी टायर प्रोफाइल की बात। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक ही मिलेंगे, ठीक है। और पीछे जो ये वाला देख रहे हैं, यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक का साइज़ ही देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस हमारा 184 एम एम का इस गाड़ी के अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है। 184 एम एम ठीक ठाक है, बढ़िया है। ओ आर बी एम इसके वाइट कलर में मिलेंगे विद इंडिकेटर्स। यहाँ पे पहले नहीं आता था, अब इसमें इंडिकेटर का ऑप्शंस भी इसमें आ गया है, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात लगी मुझे, ठीक है। तो इसमें आपको वाइपर मिलेगा, यहाँ पे टू वाइपर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि बढ़िया चीज़ है। और यहाँ पे माइक्रो हमारा एंटीना काफ़ी बड़े साइज़ का यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और अपना रूफ पे ही ये रूफ रेल वाला ये वाला चीज़ दे रखी है ना रूफ रेलिंग में, तो ये लगेज को रखने वाला सिस्टम नहीं है, ये as a design I think ये इस तरीके का दिया हुआ है, ये भी ठीक है। वी शेप हमारी ब्लैकड आउट पूरी मैट फिनिश में रहने वाली है, ये भी ब्लैक कलर मैट फिनिश।
अंदर से बात करेंगे हम गाड़ी के अंदर का हमारा पूरा माहौल जो रहेगा। पहले एक बार हम आईडी बंद कर देते हैं इसकी। तो ये हमारा पूरा दरवाज़ा है, इस तरीके का आपको लुक मिलेगा दरवाजे में, और अंदर का माहौल हमारा पूरा इंटीरियर का इस तरीके का रहने वाला है। प्राइस के अकॉर्डिंग तो ठीक ठाक है, पूरा ब्लैक आउट है वाइट के साथ, पूरा वाइट कलर का दिया गया है, बढ़िया है। क्रोम में आपको डोर हैंडल और वाइट कलर की यहाँ पे फिनिशिंग है आपको देखने के लिए मिलेगी। और ये लॉक अनलॉक के थोड़ा बेसिक वाले पॉइंट्स हैं, बट ठीक है। और यहाँ पे ठीक है भाई, बोतल होल्डर का भी स्पेस बहुत ज़्यादा बढ़िया दिया हुआ है। यहाँ पे आपको यहाँ से आप इसके ओ आर बी एम एडजस्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रिकली, और एडजस्ट यहाँ पे आपको स्विचेस मिल जाएंगे। तो ये तो चीज़ ठीक है, एस्पेक्ट टू प्राइसिंग ठीक है। ए एम टी वेरिएंट है ये। और ये जो आपको सीट्स हैं क्लाइंबर की, यहाँ पे आपको लिखा हुआ है बैजिंग इसकी मिल जाएगी। हेडरेस्ट यहाँ पे फिक्स है, इसको आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। तो ये है, पुश बटन भी स्टार्ट नहीं है गाड़ी, तो जिस तरीके की चाबी है उसके अकॉर्डिंग तो ठीक है, बट पुश बटन का स्टार्ट इसमें अगर पुश बटन ऑप्शन इसमें मिल जाता तो ज़्यादा मज़े से आ जाते थोड़े और ज़्यादा बात बढ़ जाती। तो ये तो है हमारा पूरा अंदर का माहौल। अभी और भी एक्सप्लेन करूँगा, पहले मैं आपको पीछे की तरफ लेके चलता हूँ, पीछे से कैसी है। तो पीछे की जो प्रोफाइल होगी हमारे इस तरीके की 2023 की हमारे Renault Kwid Climber काफ़ी अट्रैक्टिव सी बना दी गई है। इसके जो टेल लैम्प्स आप देख रहे हैं बड़ा अट्रैक्टिव है, पहले ऐसा कुछ भी सेटअप देखने के लिए नहीं मिलता था। काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हैं गाड़ी के अंदर और जो बहुत ही ज़्यादा लुक्स इसके एनहेंस कर रही हैं। ये वाली आप जो टेल लाइट देख रहे हैं पूरा सेटअप हैलोजन का ही रहने वाला है, बट इसके डिज़ाइंस सारे के सारे चेंज कर दिए गए हैं। और ये जो इसके अंदर ये लाइनिंग वाला सीरीज़ दी गई है ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और भाई देखने में बड़ी क्लासी सी लग रही है। तो यहाँ पे आपको brake lamp, head brake lamp, stop lamp और ये आपको रिवर्स पार्किंग सारे जो भी यहाँ बल्ब होंगे ये आपके पूरा हैलोजन सेटअप में ही मिलने वाले हैं। ये आपका रिवर्स पार्किंग कैमरा भाई यहाँ पे इनबिल्ट कर दे, ये देखो ये कितनी बढ़िया चीज़ है। वैसे याद किसी और चीज़ की दिला रहा है बट बढ़िया लग रहा है लुक्स, ठीक है। एक तो इसका लोगो बीच में आपका ये स्पेस था तो अब ये रिवर्स पार्किंग कैमरा लगा दिया है। तीन तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स इसमें आपको मिल जाते हैं, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ देखेंगे आप इस तरीके की जो फ्रंट में ग्रिल है वो यहाँ पे बम्पर के नीचे दी हुई है। नंबर प्लेट की प्लेसमेंट लाइट्स के साथ बढ़िया बात है। एक बार बूट स्पेस की और बात करते हैं, कितना स्पेस आपको इसमें मिलता है। तो बूट के बारे में बात करेंगे भाई, गाड़ी का बूट स्पेस बढ़िया है। इसके प्राइसिंग और मॉडल के अकॉर्डिंग जो मैंने एक्सपेक्ट किया था वो तो कम ही था, बट 271 लीटर का इसमें आपको बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है with parcel tray. Parcel tray adjust कर सकते हैं आप। और इसे एक छोटी सी कमी दिख रही है, इसको कारपेट से यहाँ पे फिनिश किया जा सकता था, ढका जा सकता था, कवर हो सकता था। ये ओपनली दिया गया है। नीचे हमारा आपको देखने के लिए मिल जाता है स्पेयर व्हील, 14 इंचेस का है, steel rim, only steel rim, one sixty five seventy R fourteen, चौदह इंच का है। तो ये ठीक है, बढ़िया है भाई। तो ये हमारा क्विड का पीछे का बूट स्पेस पूरा है। और अगर आप सीट फोल्ड कर लेंगे तो स्पेस और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा, जैसे कि अब कर लिए है भाई मैंने। तो अगर आप पार्सल ट्रे हटा देते हैं और ये सीट फोल्ड करेंगे तो भाई आप खुद देखो, सोचो कितना तगड़ा वाला बूट स्पेस इस गाड़ी के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और मैं अभी बता रहा हूँ ये आपको क्लाइंबर का AMT variant है, ठीक है। तो बढ़िया है, बूट स्पेस तो मुझे बहुत बढ़िया लगा। यहाँ पे ये जो फिनिशिंग दी हुई है, ये इतना बड़ा, सब कुछ ठीक ठाक लगा भाई गाड़ी के बारे में। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा।
तो मेरे भाई साहब बूट बंद कर देते हैं। बूट बंद करने के बाद एक बार और प्रोफाइल देखेंगे बैक की, क्योंकि मुझे बैक से बड़े इंप्रेसिव लगी गाड़ी, अंडर बजट और बहुत ज़्यादा अच्छे फीचर्स हैं गाड़ी के अंदर, स्पेस भी बहुत धांसू मिल रहा है। माहौल की है हमारा इस तरीके का इंटीरियर का। अब अंदर की बात करेंगे, इंटीरियर का माहौल पूरा का पूरा भाई इतना लोडेड सा लग रहा है देखने में। सबसे पहले बात करते हैं इसके, इसकी स्टेयरिंग की। तो यहाँ पे माउंटेड कंट्रोल्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जो पहले इस गाड़ी में ऑफर नहीं किए जाते थे। और ये जो स्टेयरिंग है पहले बिल्कुल सिंपल सिंपल सा प्लेन सा देखने के लिए मिलता था, अब थोड़ा सा भरा हुआ अच्छा लग रहा है। ग्लॉसी ब्लैक पियानो के साथ ये आपको बढ़िया दिख रहा है। और एक बात और कि एडजस्टमेंट नहीं कर सकते आप, बिल्कुल फिक्स है। यहाँ पे एक रोलर देखने के लिए मिल जाते हैं, देखना बीच में रोलर, इससे आप अपना इंफोटेनमेंट सिस्टम जो है यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे कोई भी गाना आवाज़ दबाना हो या लगाना हो, उसकी आवाज़ आपको इंक्रीज डिक्रीज़ करनी हो, यहाँ से आप रोलर का यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बड़-, बड़ी अच्छी खास चीज़ दी हुई है, तो बढ़िया लगा मुझे यहाँ पे। और यहाँ पे टेलीफोन के कंट्रोल दे रखे हैं, डिसेबल इनेबल के, ये बढ़िया चीज़ है। तो ये तो चलो चीज़ बढ़िया लगी, ये ऐड ऑन किए गए हैं फीचर। कोई भी यहाँ पे लेदर का कुछ भी नहीं है स्टीयरिंग के अंदर, ठीक है, एडजस्टेबल नहीं है, ये मैंने आपको बता दिया। तो ये चीज़ बढ़िया है। और जो इसकी ये वाली, अब बात करते हैं साइड की, जो इसमें आपको सेंटर कंसोल है इसका, ये बहुत ज़्यादा है बढ़िया। इसकी चीज़ के बारे में बात बताऊंगा मैं आपको। जो इसका ये सेंटर कंसोल आप देख रहे हैं बीच में, गाड़ी में अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो मैं आपको बता दूं, दो एयरबैग गाड़ी ऑफर कर रही है, ABS, EBD, traction control जैसी सेफ्टी फीचर्स इस गाड़ी में आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि पूरी मॉनिटरिंग है, ठीक है भाई। अंडर प्रेशर आपके जो टायर्स हैं गाड़ी के, वो सारी मॉनिटरिंग आपको सामने ही देखने के लिए मिल जाती है। तो इसका जो पूरा का पूरा क्ल-, क्लस्टर है, पूरा डिज़ाइन है, इस तरीके का देखने के लिए मिल जाता है। साइड में आरपीएम और यहाँ पे आपका फ्यूल गेज की सारी इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे आपको लाइट्स के कंट्रोल्स, बराबर वाइपर्स के कंट्रोल्स, ये बढ़िया चीज़ है। ये जो बीच का सेंटर कंसोल है, एसी वेंट्स बढ़िया, एट इंचेस की टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। मुझे नहीं लगता काइगर में भी या ट्राइबर में भी आपको एट इंचेस की मिलती होगी, जो पूरी Apple CarPlay support, Android supported पूरी है। ये बढ़िया चीज़ लगी। वाइट कलर के अराउंडिंग सराउंडिंग ये जो लाइन दे रखी है ना, इससे बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लग रही है देखने में। तो इसका जो एक्सपीरियंस है वो भी बहुत बढ़िया। एट इंचेस की टच स्क्रीन मुझे पहले मैंने गाड़ी में नहीं देखी, रेनॉल्ट की गाड़ी में। Four power window switches available दरवाजे पे तो यहाँ पे कहीं भी अवेलेबल नहीं है, बट यहाँ पे आपको चारों देखने के लिए मिलेंगे, जो थोड़ा सा ऑकवर्ड से लग रहे हैं, बट आपको धीरे धीरे इसकी आदत पड़ेगी। बीच में आपको हज़ार लाइट मिल जाएगी देखने के लिए, हज़ार लाइट का स्विच है, ठीक है। और यहाँ पे आपको मैनुअली, ऑटोमेटिक तो नहीं है, मैनुअली आपको ये मिल जाएंगे एसी के कंट्रोल्स। तो इस तरीके का है। और नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, जो बेसिक है, यूएसबी कनेक्टिविटी, ऑक्स की कनेक्टिविटी, यहाँ थोड़ा इस पर स्पेस। और आपको AMT variant है तो इसमें गियर नॉब हमारा AMT variant का नॉब इस तरीके का।
ठीक है भाई, ड्राइव न्यूट्रल और इस पर रिवर्स ये लिख रहा है। तो जिसका एन जो लिख रहा है इस पर आपको पार्किंग का भी यही काम करेगा। तो <clears throat> ये चीज़ बढ़िया लगी भाई। ग्लो बॉक्स के बारे में, ग्लो बॉक्स का जो स्पेस है काफ़ी ज़्यादा डीप है। मेरा हाथ इतना अंदर जाने के बाद भी थोड़ा स्पेस फिर भी ज़्यादा बच गया। ये देख रहे हो आप, काफ़ी ज़्यादा डीप लगा। ये बहुत बढ़िया चीज़ लगी। ग्लो बॉक्स में बहुत ही ज़्यादा स्पेस है। हार्ड प्लास्टिक है, क्विड की बैजिंग यहाँ एक अंदर दी हुई है। बहुत ज़्यादा हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया हुआ है, बट फिर भी गाड़ी ठीक है। एसी वेंट्स इस तरीके के डिज़ाइनिंग में आपको यहाँ से मिल जाते हैं। तो I R B M जो है day and night shifting adjustable manually है, ये आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाए। अंडर बजट है जो काफ़ी गाड़ियों में इतना भी नहीं मिल पाता है, तो ये चीज़ अच्छी लगी। यहाँ पे आपको रीडिंग लैम्प बीच में यहाँ पे ये आपको यहाँ पे कार्ड होल्डर ही मिलेगा सिर्फ इसमें, और कुछ है नहीं। तो इसमें इस तरफ भी कुछ नहीं मिलेगा आपको देखने के लिए, ये भी सिंपल ही है, ठीक है। इतना भाई जोर नहीं डालना चाहिए वैसे तो। अंडर प्राइस है गाड़ी, बढ़िया है। ऑल्टो से तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स ही मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर। तो ये तो होगा हमारा भाई साहब, ये हो गई हमारे पूरे अंदर के माहौल की बात। इसके बाद मैं आपको लेके चलूँगा भाई पीछे, पीछे की सीट्स में स्पेस के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा। और मैं आपको एक बात बताऊंगा गाड़ी के बारे में, मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताना भाई आपको इतने प्राइस में गाड़ी कैसी लगी। पीछे की तरफ हम आ गए हैं, ये अंदर का पूरा माहौल है भाई। पाँच फुट आठ इंच मेरी हाइट है। गाड़ी की सीट्स जो है वो आगे वाली ड्राइविंग सीट एडजस्ट है पूरी, बट फिर भी मुझे इतना अच्छा खासा मेरा लेग रूम में स्पेस मिल जाता है। मगर हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगा मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है, अगर कोई छः फुट का बंदा बैठ, छः फुट जिस छः फुट जिसकी हाइट होगी भाई उसके लिए थोड़ी सी परेशानियाँ हो सकती हैं। तो ये तो है भाई, मेरे तो लेग रूम के बारे में मैंने आपको बता दिया। अंडर थाई सपोर्ट भी ठीक है मेरी हाइट के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मैं बताऊँ ना, मैं आपको देखो भाई गाड़ी की विड्थ कम है, चौड़ाई काफ़ी कम है। और मैं ये बोलूँगा सिर्फ चार लोगों के लिए ये गाड़ी बढ़िया रहेगी। मैं नहीं बोलूँगा भाई फाइव सीटर, मुझे तो लगी नहीं। अगर चार एडल्ट बैठेंगे ना गाड़ी के अंदर, हाँ एक बच्चा, बच्चा भी नहीं वो भिज जाएगा थोड़ा बहुत, तो चार लोगों के लिए बहुत बढ़िया है। इस तरीके की हमारे भाई गाड़ी की वीडियो थी Renault Kwid Climber की, ऑटोमेटिक AMT variant है। तो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.